हमने अफसर देखा है कि घर में कई प्रकार के जीव अचानक निकलाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि घर में इसका निकलना शुब होता है या अशुब? बास्तु सास्त के अनुसार घर के अंदर छचुंदर या चूहा का आना सुब अशुब शंकेत देता है। यह संकेत, दन संपत्ती, सेहत, दुश्मनों से जुड़ी एहम बाते बताता है। जीवों के निकलने के साथ घर में कई जगें बिल बनाना या अजीव हर्गतें करना यह भी सोव अशुब का संकेत देते हैं। जोत्य साचारे पंडित पंकच पाठक ने लोकल 18 को बताया कि वास्तु सास्त के अनुसार घर की सभी चीजें परिवार की आर्थिक इस्तिती पर प्रभाव डालती है। घर में कीडे कतंकों का निकलना या बहार आना आम बात होती है। इसमें चूहे, छिपकली, छचुंदर, लाल चीटी, काली चीटी और भी अन्य प्रकार के जीव सामिल है। घर में अचानक चूहों की संग्या बढ़ जाना या फिर घर में कई जगे बड़े बड़े बिल बनाना इस बात का संकेत देता है कि आने वाले समय में आपका दुष्मन आपको बड़ा नुक्सान पहुचा सकता है। दर्मसास्त के अनुसार चूहा भगवान गनेज जी का बाहन होता है। घर में चूहा निकलना सामान्य बात होती है। इसके अलावा चूहों का रात में आवाज करना असुब माना जाता है। यह भी किसी अन्होनी की गटना की और इसारा करता है। इसके साथ ही चूह की अम्रद्दी की कमी के संकेत होता है इसी प्रकार चुवा की संख्या बढ़ना बीमारी का संकेत देता है घर से निकलते समय चुवे का देखना सुब माना जाता है लेकिन हमें कभी भी चुवों को नहीं मारना चाहिए अगर हम ऐसा करते हैं तो भगवन गनेश जी हमसे वगवर दगरण देंगे घर में चचुवाता है उचायाशर का आना सुव माना जाता है तो पर बास्तों में अलग अलग जीवों गर में पाया जाना मैं घर में निकलना या घर में होना उन कब के अलग-अलग परणाम प्राफत होते हैं, या इन सभी जीवों के लिखने के अलग-अलग संकेट प्राफत होते हैं। जैसे खषशूंदरी जो रहती है उसके घर में रहने से ऐसा माना जाता है लंद की ब्रस्ती होती है। उसी प्रकार चूहा यदी घर में है तो चूहे का घर में रहना तो एक सामाननी घटना है, सामानी क्रिया है, यह बुद्धी के दाता और विग्णों को हरन करने वाले भगवान श्री गणेश का बाहन भी कहा गया है तो इसका रहना तो सुब होता है और यह चूहा जो है किसी किसी प्रकार का बगा कोई नुकसान भी नहीं करता है वेकिन बास्ती की दश्टी से यह देखते हैं तो चूहों की संख्या अचानक अधिक बल जाना या घर में प्रपाई बल्पाई बले बलबल में आवाज कर रहे हैं जिससे आपको किसी प्रकार का डिष्टर्ग हो रहा है तो यह किसी अनुहोनी घटना या बीमारी का संकेत भी हो सकता है अचानक चुओं की संख्या बलना सुख सम्रद्दी में कमी का संकेत है लेकिन फिर भी हमको चुओं को मारना नहीं चाहिए लोग कि हम चुओं को घर के बाहर करता समया हम भी करता है विर घर में से कम करता है या बिलकुल मूर्द पocyiva नहीं करना चाहिए त्चुछान देखना सभी तो संकेत रहता है पर बारवार में आना जाना सुवे के समय आना स्भाँपनल में आना जैंडन आगमन के प्रकार पिर सं तो सम्रद्दी का संकेत है सचुंद्री यदि किसी ब्यप्पी को के आसपास घूम करके चली जाए तो निश्चितुत व्यक्ति को किसी प्रकार का बड़ा लाग होने का संकेत है इसी प्रकार यदि आज के घर के आसपास सचुंद्री घूम के चली जाए परिक्रमा लगा करक किसी बड़ी विपत्पी के चलने का संकेश